Biryani mutton pulao. अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। आज हम अपने किचन में बनाएंगे ज़बरदस्त सा beef mutton biryani pulao. ये बहुत ही टेस्टी और बहुत ही डिलीशियस तैयार होती है। आप इसे कभी भी बना के खा सकते हो, स्पेशली कोई दिन फिक्स नहीं है, लेकिन इसे ईद में भी बनाओगे तो आपकी तारीफ़ बहुत होने वाली है। चलिए झटपट से रेसिपी स्टार्ट करते हैं। एक भगोना रखा है हमने, उसमें हाफ़ कप तक का ऑयल डालेंगे। दो से तीन मीडियम साइज़ की प्याज है, हमें उसे स्लाइस करके डालना है और अच्छा सा गोल्डन कलर कर लेना है इस तरीके से। और इसकी आधी प्याज हम निकाल के साइड में रख लेंगे। इसे हम बाद में गार्निशिंग के लिए यूज़ करेंगे। और वो स्टेज कौन सा है पूरा रेसिपी देखोगे तभी समझ में आएगा। कुछ खड़े मसाले अब इसके अंदर डालेंगे। एक टीस्पून भर के सफ़ेद ज़ीरा है, javitri है, Star full है, लौंग है, इलायची है, dalchini है, kali mirch है, बड़ी इलायची है। ये सारी की क्वांटिटी कितनी है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप चेक कर लीजिएगा। अब इसे कुछ सेकंड्स के लिए भून लेंगे, चम्मच हिलाना बिल्कुल भी बंद मत करिएगा। दो tej patta डालेंगे ताकि हमारा प्याज लाल है जले ना बिल्कुल भी। कुछ सेकंड के लिए भून के हम इसे साइड में रख देंगे। अब इसमें डालेंगे डेढ़ किलो beef का mutton है, ये हमने mutton लिया है हड्डियों वाला, आप इसे chicken में भी बना सकते हो। देखिए बड़ा सा हड्डी जो नल्ली ली है हमने, इसमें ये जो pulao और biryani में जो काम करेगा ना, एक आपकी biryani हो या pulao हो, बहुत ज़बरदस्त टेस्ट आता है। इसे एक भी अगर आप डालोगे ना, इसका टेस्ट बहुत अलग हो जाता है। अब इसे भून के कलर अलग कर लिया। दो चार मिनट के बाद इसमें हम डालेंगे दो से ढाई टीस्पून भर के अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन का पेस्ट डालने के बाद हमसे छः से सात हरी मिर्च हमने ली थी, क्रश कर ली थी, उसे भी हम डाल लेंगे इसके अंदर। रेसिपी बहुत लाजवाब है, ट्राई नहीं किया तो आपने फिर क्या ही ट्राई किया। ज़बरदस्ती रेसिपी है, ज़रूर ट्राई करिएगा हर ओकेज़न पे। अब इसे हम दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। अदरक लहसुन का कच्चापन हुआ, हरी मिर्ची की जो थोड़ी सी फ्लेवर रहती है हल्की हल्की हरी हरी, वो भी इसका हम ख़त्म कर लेंगे। दो चार मिनट अच्छे से अपने भून के। और जो जार में थोड़ा सा पानी ले लेंगे हम, जो जार में हमने हरी मिर्च पीसी थी वो भी डाल के फिर इसे अच्छे से हम भून लेंगे। भुनाई बहुत ज़रूरी होती है, मीट है ये थोड़ा सा टाइम लेता है गलने के लिए, तो थोड़ा देर तक भूनेंगे। अब इसमें दो टीस्पून saunf का पाउडर है, एक टीस्पून haldi है, तीन TSP dhaniya powder है, एक टीस्पून tikha lal है और एक टीस्पून garam masala है। होममेड garam masala है, इसकी रेसिपी मेरे चैनल पे आपको मिल जाएगी। इन सारे powder मसालों को डाल देंगे। इसमें हम नमक डालेंगे टेस्ट के हिसाब से। मैं दो से ढाई टीस्पून नमक डाल रही हूँ क्योंकि क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा है, अच्छी खासी है। डेढ़ किलो की pulao की biryani बना रहे हैं हम, जो ईद वगैरह में बहुत ही सफिशिएंट होता है एक डेग बनाने के लिए। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी की biryani चाहते हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, मैं इंशाल्लाह ज़रूर ट्राई करूँगी। अब powder masale डाल के हम अच्छे से भुनाई कर लेंगे एक दो मिनट के लिए कि ताकि भून। अब इसे अच्छे से चला लेंगे, अलट पलट कर लेंगे, भून भान लेंगे ज़बरदस्त सा। और इसके अंदर हम डालेंगे पानी, दो कप पानी डालेंगे हम, ताकि हमारा जो mutton है वो गल जाए। गलने की कगार पे चाहिए। हम इसे डेग में बना रहे हैं, कुकर में नहीं, तो थोड़ा देर में गलता है ये।
तो इसे दो कप पानी डाल के हम रख देंगे पंद्रह से बीस मिनट के लिए गलने के लिए। जब ये थोड़ा सा गल जाएगा एटी परसेंट तक का, तब उसके अंदर और ingredients हम डालना स्टार्ट करेंगे। देखिए बीस, पंद्रह से बीस मिनट हो गया है बीच बीच में हमने इसे चलाया भी था, बिल्कुल भी नहीं छोड़िएगा इस तरीके। अब इसके अंदर हम एक किलो राइस डालेंगे, सोक किया हुआ बासमती राइस है, नॉर्मल प्लेन राइस है, कोई भी pulao और biryani राइस नहीं है, जो नॉर्मल हम खाते हैं वही बासमती राइस में डाल रही हूँ। आप इसके अंदर pulao राइस, biryani राइस, सेना राइस डाल के भी बना सकते हो। राइस डालने के बाद हम चावल को ऊपर नीचे कर लेंगे, मसालों के अंदर एक जान कर लेंगे, देखिए इस तरीके से। अब इसके अंदर हम डालेंगे डेढ़ लीटर पानी। अगर आपके पास चार गिलास चावल है तो आप आठ गिलास पानी डालिए, अगर आपके पास छः छः गिलास चावल है तो आप बारह गिलास पानी डालिए। चावल का पानी इसी तरीके से डाला जाता है, आप ये बात याद रखिएगा। अब पानी डाल दिया है हमने, पानी डाल के हम इसे अच्छे से चला लेंगे, ऊपर नीचे कर लेंगे, ज़बरदस्त सा सारी चीज़ों को मिला लेंगे। अब इसके अंदर हम डालेंगे कुछ हरी मिर्चें, एक बड़ी हरी मिर्च डाली उन्हें रफली चॉप किया, इसका फ्लेवर ना pulao और या biryani हो बहुत अच्छा आता है। कुछ हरी मिर्च ले ली है, पुदीना कोतमीर ले लिया है हमने, कुछ पत्तियाँ उसकी, और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस स्टेज पे भी आप नमक चेक कर सकते हो, नमक की क्वांटिटी हमेशा लास्ट में ही चेक की जाती है, pulao हो या biryani तभी समझ में आता है उसका नमक कितना है। अब ढक देंगे हम, ढक के दस मिनट, तीन से चार मिनट के बाद इसमें बॉयल आने लगा है। देखिए इस तरीके से एक बार जब बॉयल आने लगे तो हम चम्मच की मदद से नीचे से ऊपर कर देंगे राइस को और मीट को नीचे कर देंगे, ताकि जो मीट वगैरह है वो अच्छे से गल भी जाएगा और चावल हमारा अच्छे से पक जाएगा, कोई चीज़ एक जगह सिमट के नहीं रहेगी। अब ढ-, चलाने के बाद इसे हम ढक देंगे। ढकने के बाद हम इसे दस मिनट के बाद देखेंगे, देखिए इस तरीके का जो पानी बचता है बबल वाला, इस स्टेज पे इस तरीके का जो पानी बचा है बबल वाला, अब इस पे हम प्याज डालेंगे। प्याज इस स्टेज पे डालने से क्या होगा, जो प्याज का अरक होगा ना वो चावल ऑब्जर्व कर लेगा और पूरे फ्लेवर चावल के अंदर अच्छे से चला जाएगा। और इसमें हम food कलर डालेंगे, कोई भी कलर आप डाल सकते हो, कलर ऑप्शनल है, बस मैं इसे रंगत के लिए डाल रही हूँ, कोई इशू नहीं है, इससे टेस्ट में कुछ फ़र्क नहीं आने वाला। उसे डाल के ढक दिया था हमने, दस मिनट का दम दे दिया था हमने। दस से पंद्रह मिनट के बाद हमने इसे खोला है। देखिए ज़बरदस्त सा हमारा biryani pulao रेडी हुआ है। आप ईद हो, बकरीद हो, रमज़ान हो, कोई भी ओकेजन हो, जुमा हो, शनिचर हो, संडे हो, बनाइए, इंजॉय कीजिए हमारे तरीके से, kitchen with zaika के तरीके से Mutton Biryani Pulao इंजॉय करिए और खूब खाइए, सबको खिलाइए। सब्सक्राइब करना ना भूलिए मेरे चैनल को, लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, रेसिपी कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। इंजॉय कीजिए Mutton Biryani Pulao हमारे स्टाइल से। अस्सलाम।